हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टो माई चैनल स्टेप बाई स्टेप गार्डनिग फ्रेंड्स देखिए आज मेरे पाच कुछ निव प्लांटर्स हैं मैंने कुछ निव प्लांटर्स अपने गार्डन में एड़ किये हैं तो सुचा आप लोगों से भी शियर कर दो बहुत संदाएंगे और सभी में मैंने अलग-अलग प्लांट लगा रखे हैं चोटे से प्लांटर हैं इसली मूव हो जाते हैं आप इन्हें कहीं भी शिप्ट कर सकते हैं कभी लीविंग रूम में रख लें कभी आउटसाइड रख लें तो यह मेरे कुछ प्लांटर्स हैं और सभ आपको पूरी जानकारी मिल पाएगी, मैंने इस प्लांटस में कौन-कौन से प्लांटस लगाए हैं, वो भी मैं आप लोग को दिखा देती हूं, देखे मैं यहां से स्टार्ट करते हूं, यह जेट का प्लांट है, जेट बहुत ज्यादा खुबसूरत लगता है, यह मीनी जे प्लांटर है, तो आगे मैं इसको कटिंग करके अच्छा सा बॉंसाई बना दोंगी इस वाले जेट प्लांट को तो और भी ज्यादा ब्यूटिफुल लुक देगा, फिर मैं आगे इसकी वीडियो आप लोगों से दुबारा शेयर करोंगी, यह प्लेन ग्रीन कलर का जेट आपको बहुत जगे देखने को मिल जाएगा लेकिन यह वाले जो प्लांट है यह कमी देखने को मिलता है, तो मेरे गार्डन में एड हो चुका है, देखे कितनी ज्यादा खुबसूरत लीवस होती है इनकी, और भी इसके मेने कर्टिंग लगाई थी बहुत इजी टू ग्र जाती है आपके गार्डन में, बस अच्छी सी सनलाइट देते रहेंगे आप जेट को, तो यह कभी भी खराब नहीं होती है, चहें बारिश हो चहें दूपो सबको बेर कर लेती है, तो काफी हाड़ी होती है, उसकी बाद है मेरे यह सैंसी वेरिया, यानि कि इसनेक में छोटा ही रहता है, कितना भी टाइम हो जाए इसे, यह छोटे ही साइज में रहता है, और जब थोड़ा सा ओल होता है, तो निव बेबी प्लांट बनने लगते हैं इस प्लांट में, तो उस वज़ा से यह काफी इसली डिवाइड हो जाता है, बहुत सारे प्लांट इसक इसके बाद ये दूसरा भी इसने प्लांट है लेकिन ये थोड़ा सा अलग है इसकी एजस देख सकते हैं आप लो है तो ये अलग लुग देता है ये वाला डॉप बराइटीका था और ये लॉंग बराइटीका देखिए इसकी हाइट कितनी जादा है तो बहुत खुबसूरत लगता है ये प्लांट मुझे इसलिए मैंने इसे अपने गारण में एड़ किया है इसके और प्लांटर्स है मेरे पास और फिप नंबर पर है ये मेरा क्रेश्वला का प्लांट ये बहुत जादा खुबसूरत होता है अगर आप इसे लो लाइट में रखते हैं तो इसकी ज बहुत ब्यूटिफूल लुक देता है तो आप क्रेश्वला को अपने गारण में एड़ कर सकते हैं इस तरह से चोटे-चोटे प्लांटर्स में भी लगा देते हैं तो बहुत खुबसूरत लुक देता है बस इसे अच्छी सी संडाइट मिलेगी तभी खुबसूरत सा कलर निघर के आएगा क्रेशुला में इजी टू प्रोपोगेट होता है इस तरह से चोटी-चोटी कटिंग्स भी लगा देते हैं तो यह घृ सुव और भी ज्यादा खुबसूरत लग रहा है आप अगर से बुशी बनाना चाहते हैं तो बार बार इसकी जो इस्टेम लंबी होती है उसे कट करके इसी पॉट में लगाते जाएंगे तो और ज्यादा बुशी बन जाएगा यहां से भी न्यू क्रोथ हो जाएगी और जहां यह क इतना खुबसूरत लग रहा है चोटे-चोटी लिवस हैं इसके और यह हैंगिंग में लग जाता है और क्लाइबिंग में तो मैंने चोटे से कंटेनर में एक चोटी सी गटिंग लगाई थी काफी अच्छी ग्रोथ हो रही है निव निव लिवस आ रही है इसमें भी निव लिवस आरी है फिलो डेंडों की अधर वराइटी भी मेरे गार्डन में एवलेबल है डिस्क्रिप्शन में मैं वीडियो का लिंक दे दूंगी तो आप वहां क्लिक करके देखेंगे कि मेरे पास और कौन सी वराइटी ए फिलो डेंडों की काफी हैल्दी प्लांट से मेरे ग प्लांटर्स पना रखे हैं देखिए इस तरह का कुछ बॉटल था यह यह देखिए मुझे कहीं से एक साथ इतने सारे बॉटल मेल गये थे तो मुझे आइडिया है कि मैं इसे कट करके कुछ प्लांटर्स त्यार कर लेती हूँ तो बहुत खुबसूरत लुक देंगे और आप में कुछ ग्रिनिश प्लांट लगा दी है तो और ज्यादा खुबसूरत लग रहे हैं तो आप भी ऐसे डियावाई प्लांटर्स बना कि अपने गाडन में एड कर सकते हैं और जो यूजलेस चीजे होती है वो हमारे गाडन में यूज भी हो जाती है प्लास्टिक को य मैं ऐसी कोशिश जरूर करनी चाहिए यह आइडिया मुझे अच्छा लगा था इसलिए मैंने सुचा एक वीडियो बना के दोस्तों से शेयर कर दूं कि अगर आपको कुछ ऐसे कंटेनर कुछ बॉटल्स मिलते हैं तो आप भी इस तरह से उसे रियूस कर सकते हैं उसे कट कर के खुबसूरत सा उसे डिजाइन भी बना सकते हैं यह मेरा वाइट किलर का है मुझे वाइट किलर ज्यादा पसंद है तो इस पर मैंने ड्रॉइंग नहीं किया अगर आप चाहें तो इस पर कुछ खुबसूरत सी ड्रॉइंग भी बना सकते हैं वो अलग से ही लुप तो वीडियो को लाइक कर दिजीगा दोस्तों और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन भी प्रेस कर दिजी ताकि आगे जो भी वीडियो आए वो इसली आप तक पहुच पाए जल्दी किसी नए टॉपिक पर आप लोगों से फिर मुलाखात होगी तब तक अपना कहल रख झाल